क्या आप भी अपना पॉडकास्ट बनाने की सोच रहे हैं तो एंकर ट्राई कीजिए। ये फ्री है। इसमें कई सारे ऐसे टूल्स हैं जो आपको अपने फ़ोन पर और कंप्यूटर पर रिकॉर्ड और एडिट करने की फैसिलिटी देते हैं। आप अपने पॉडकास्ट को डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं, जिससे इसे स्पॉटिफाई और दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर सुना जा सके। डाउनलोड कीजिए फ्री एंकर ऐप या विजिट कीजिए anchor dot F M. Books that speak में आप सभी का स्वागत है। लालच बुरी बला है, पर ये चूहे जी को कौन समझाए। कहानी का शीर्षक है लालची चूहे जी। Original story the greedy mouse by Pratham books. कहानी लिखी है Herminder Ohri, चित्रांकन Herminder Ohri, हिंदी में अनुवाद Manisha Chaudhry, कहानी का वाचन Asawari Doshi. एक दिन चूहे जी को एक बड़ा सा बन मिला। मैं इस बन को घर ले जाऊंगा, वो बोले। उन्होंने बन को पीछे से खिसकाया, बन नहीं हिला। उन्होंने आगे से खींचा, बन नहीं हिला। दाएं से धक्का दिया, बन नहीं हिला। बन के पीछे से भागे और बाएं से धक्का दिया, पर बन नहीं हिला। हाँ, मैं इस पर रस्सी बांधूंगा, इसे खींच कर घर ले जाऊंगा। चूहे जी दौड़कर घर से रस्सी ले आए। अरे, पर वो तो छोटी पड़ गई। वो वापस गए और लंबी रस्सी लाए। बन को बांधा और खींचा और खींचा, पर बन नहीं हिला। चूहे जी बैठ गए और थोड़ा सा बन कुतरा। वाह, हम्म हम्म हम्म, क्या स्वाद था। थोड़ा और खाया, थोड़ा और, और फिर थोड़ा और। बन तो छोटा होता गया। अब बन को हल्का सा धक्का दिया और वो सीधे लुढ़कता हुआ उनके घर के अंदर। चूहे जी तो बड़े खुश। पूरा का पूरा बन सही सलामत उनके घर में था, पर उन्होंने इतना बन खाया था कि उनका पेट इतना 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 बड़ा हो गया। चूहे जी ने खुद को बड़ा धक्का लगाया, पर अपने घर में नहीं घुस पाए। अपने दरवाजे के बाहर चूहे जी पेट पकड़कर बैठ गए। इतना सारा बन नहीं खाना चाहिए था मुझे, किसी के साथ बांट लेता तो कितना अच्छा होता।
कैसी लगी ये छोटी सी क्यूट कहानी चूहे राजा की? तो ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए Booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। हमारी Website है www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।